अस्सलामुअलैकुम फ्रेंड्स, मैं Khan Nazmin Sharif, welcome to Raheman Pathan YouTube channel. Friend, आज की इस वीडियो में हम लोग एज से रिलेटेड जो क्वेश्चंस है उनको सॉल्व करेंगे। प्रीवियस वीडियो में कुछ बेसिक्स, कुछ मिसालें हमने देखे थे, उनको किस तरह से सॉल्व करना है, क्या ट्रिक क्या लॉजिक लगानी है, ये हमने सीखे थे और कुछ एक या दो क्वेश्चंस भी हमने सॉल्व किए थे। तो आज की इस वीडियो में हम लोग बाकी के जितने भी क्वेश्चन हैं एज से रिलेटेड उन क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे और बहुत ही इंपॉर्टेंट ट्रिक्स और लॉजिक को हम यहाँ पर समझेंगे कि किस तरह से कम वक्त में एज के जो लेंदी लेंदी क्वेश्चंस होते हैं उनको सॉल्व किया जाए, कैसे ट्रिक लगाई जाए, कैसे लॉजिक लगाया जाए। तो चलिए आज की वीडियो हम लोग स्टार्ट करते हैं। देखिए ये फर्स्ट क्वेश्चन और सेकंड क्वेश्चन हो गया था शायद हमारा, तो आज हम लोग तीसरा क्वेश्चन देखेंगे कि इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करना है। तो देखिए क्वेश्चन क्या है, समरीन और इनके वालिद की मौजूदा उम्र भी तरतीब दो निस्बत पाँच के तनासुब में है। चार साल बाद इनकी उम्रों का तनासुब पाँच निस्बत ग्यारह हो जाता है। पाँच साल पहले वालिद की उम्र क्या थी? तो देखिए अभी जो दिया गया है सबसे पहले हम उसको देखेंगे और उसके बाद जो मालूम करना है हम लोग वो निकालेंगे। तो देखिए समरीन और उनके वालिद की मौजूदा उम्रों का तनासुब कितना दिया गया है पहले हम उसे लिखेंगे। कितना दिया गया है देखिए यहाँ पर सपोज समरीन है और यहाँ पर उनके फादर है। कितना तनासुब है उनका, दो निस्बत उनका पाँच जो है यहाँ पर तनासुब है। ओके, दो निस्बत पाँच जो है इनका तनासुब है। अभी चार साल बाद उनकी उम्रों का तनासुब, तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, इसके नीचे चार साल प्लस करेंगे, यानी चार साल के बाद की बात हो रही है ना, उनका तनासुब कितना हो जाता है पाँच निस्बत ग्यारह। तो ये पाँच और ये निस्बत हो गया ग्यारह। अब यहाँ पर पाँच साल पहले वालिद की उम्र क्या थी, तो सबसे पहले हम मौजूदा उम्र मालूम करेंगे वालिद की और उसके बाद हम क्या करेंगे, पाँच साल पहले की उम्र मालूम करेंगे। तो देखिए यहाँ पर किस तरह करना है, सबसे पहले तनासुब मालूम करेंगे। तो देखिए ग्यारह दूनी बाईस और पाँचा पाँचा पच्चीस, यानी यहाँ पर आएगा पच्चीस माइनस बाईस कितने होते हैं, तीन होते हैं। पच्चीस माइनस बाईस कितने होते हैं, तीन होते हैं। उसके बाद हम क्या करेंगे, देखिए ये तनासुब मालूम हो गया, यानी तीन तनासुब बराबर कितने साल के, तो देखिए ये हमारे प्लस में जो लिखे हमने ये साल है, तो अब हम इसका मालूम करेंगे। ओके, तो देखिए यहाँ पर हम कैसे करेंगे, पाँच एका पाँच, चार एका चार, यानी ये आ जाएगा पाँच माइनस चार बराबर एक, यानी तीन तनासुब, हाँ सॉरी देखिए यहाँ पर क्या आएगा, एक्सट्रीमली सॉरी, देखिए यहाँ पर क्या आएगा, पाँच चौक बीस, चार एका चार, यानी ये आएगा बीस माइनस चार। ओके, बीस माइनस चार कितना आ, कितना हो जाता है, देखिए यहाँ पर ये ग्यारह है, ग्यारह चौक चौवालीस होगा ये, ओके, और ये होगा पाँच चौक बीस, ओके। अब यहाँ पर इनकी हम तफरीक करेंगे तो कितना आता है चौबीस, यानी तीन तनासुब बराबर होता है चौबीस साल के। तीन तनासुब बराबर कितने साल के होता है, चौबीस साल के। तो एक तनासुब बराबर कितने साल होगा, तो हम चौबीस को जब तीन से डिवाइड करेंगे तो कितना आता है आठ, यानी एक तनासुब बराबर होता है आठ साल के, ओके। अब देखिए वालिद के मौजूदा उम्र का तनासुब कितना है, हम यहाँ पर पहले वो देखेंगे। देखिए वालिद की मौजूदा उम्र का जो तनासुब है वो कितना है, पाँच है, यानी आठ को क्या करेंगे हम पाँच से ज़र्ब देंगे, क्योंकि एक तनासुब का मतलब आठ साल होता है, तो पाँच तनासुब का मतलब कितना होगा, तो इसको हम ज़र्ब देंगे पाँच आठ है, कितना हो जाता है ये चालीस हो जाता है। अब ये मौजूदा उम्र आ गई वालिद की, क्योंकि मौजूदा उम्र का तनासुब दिया गया था दो निस्बत पाँच। अब पाँच साल पहले की उम्र पूछी गई है, तो चालीस में से हम क्या करेंगे पाँच को माइनस करेंगे, कितना आ जाएगा ये पैंतीस, यानी थर्टी फाइव। तो कितना आ रहा है वालिद की जो पाँच साल पहले की उम्र है वो कितनी आ रही है थर्टी फाइव ईयर्स, और मौजूदा उम्र कितनी आई उनकी चालीस साल आई। तो देखिए इस तरह से ऐसे इस, इस सवाल को जो निस्बत वाले सवाल दिए जाते हैं कि पहले कुछ और तनासुब होता है और कुछ सालों के बाद या कुछ साल पहले तनासुब तब्दील किया जाता है, तो उसमें आपको ऐसे अरेंज करना है, सबसे पहले वाला तनासुब, उसके बाद कितने साल का डिफरेंस दिया गया है वो बीच में लिखेंगे और उसके नीचे जो चेंज होने वाला तनासुब है वो उसके नीचे लिखेंगे। और फिर इस तरह से सबसे पहले तनासुब मालूम करेंगे क्रॉस मल्टीप्लाई करके तनासुब का, उसके बाद साल और तनासुब का क्रॉस मल्टीप्लाई करके उनकी तफरीक करेंगे, तो इससे हमको पता चलेगा कि कितने तनासुब बराबर कितने साल होता है। तो एक तनासुब बराबर कितने साल होगा हम वो निकालेंगे और उसके बाद जितना भी तनासुब दिया गया है मौजूदा उम्र का उससे ज़र्ब कर देंगे, तो हमारी मौजूदा उम्र हमको मालूम हो जाएंगी। फिर इससे आप आगे की उम्र भी मालूम कर सकते हो, पीछे की उम्र भी मालूम कर सकते हैं। हमेशा बेस जो है सबसे पहले मौजूदा उम्र को ही आपको मालूम करना है, ओके। तो चलिए देखिए क्वेश्चन फिनिश होता है, ऑप्शन नंबर बी जो है यहाँ पर इसका सही जवाब है, ओके। तो ऑप्शन नंबर बी जो है यहाँ पर इसका सही जवाब है पैंतीस साल। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वालिद और बेटी की उम्रों का तनासुब सत्रह निस्बत सात है, छः साल पहले इनकी उम्रों का तनासुब तीन निस्बत एक था, तो वालिद की मौजूदा उम्र क्या है। तो देखिए यहाँ पर हम क्या करेंगे, सबसे पहले ये फादर है, ओके, और ये उसकी डॉटर हम यहाँ पे लिख लेंगे। कितना दिया गया है उनकी उम्रों का तनासुब सत्रह निस्बत कितना है ये सात है, ओके। अब छः साल पहले की बात हो रही है तो पहले की हो या बाद की हो, हमको उसको सेंटर में ही लिखना है, माइनस छः, यानी छः साल पहले की बात हो रही है ना, इसके लिए माइनस छः। कितना तनासुब हो गया तो उनका छः साल पहले कितना था, तीन निस्बत एक था, तो ये आ जाएगा तीन निस्बत एक, ओके। इसके बाद आपको क्या करना है, मैंने बताया था सबसे पहले तनासुब मालूम करेंगे। तो देखिए सत्रह एक सत्रह और तीन सते इक्कीस, यानी यहाँ पे हम निकालेंगे इक्कीस माइनस सत्रह, कितना आया ये हमारा चार तनासुब। अब चार तनासुब कितने साल के बराबर होता है हम ये निकालेंगे। कैसे निकालेंगे, देखिए तीन छके अठारह और छः का छः, ये हम निकालेंगे अठारह माइनस छः, कितना आता है देखिए अठारह माइनस छः हमारा आ गया बारह। ओके, अब देखिए चार तनासुब यानी बारह साल है, तो एक तनासुब यानी कितना हो जाएगा? देखिए चार तनासुब यानी बारह साल है, तो एक तनासुब यानी कितना होगा? तो बारह को चार से डिवाइड करेंगे तो तीन आएगा, यानी एक तनासुब बराबर होता है तीन साल के। अब किसकी उम्र पूछी गई है? वालिद की मौजूदा उम्र। तो वालिद की मौजूदा उम्रों का तनासुब कितना है यहाँ पर? देखिए सत्रह है। वालिद की मौजूदा उम्र का तनासुब कितना है? सत्रह है। तो देखिए एक एक तनासुब बराबर अगर तीन साल होता है तो सत्रह तनासुब यानी कितने साल हम कैसे निकालेंगे? देखिए हम सत्रह को क्या करेंगे, तीन से मल्टीप्लाई करेंगे, तो सत्रह ज़रब तीन कितना आता है? इक्यावन साल। यानी वालिद की मौजूदा उम्र फिलहाल कितनी है अभी? इक्यावन साल है। ओके, तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी जो है इक्यावन साल, ये इसका सही जवाब है। यहाँ पर एक्चुअली पाँच हो गया, ये इक्यावन है। ओके, तो ऑप्शन नंबर बी जो है यहाँ पर इसका सही जवाब होगा इक्यावन साल। आप इसको ऑप्शन को करेक्ट कर दीजिए, पाँच नहीं है ये इक्यावन है। ओके, तो फिफ्टी वन ईयर्स जो है ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर इसका सही जवाब होगा। तो देखिए किस तरह से जो निस्बत वाले सवालात है एज से रिलेटेड कितने आसानी से कितने कम वक्त में हमारे सॉल्व हो रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ए और बी की उम्रों का तनासुब आठ निस्बत सात है। तो हम सबसे पहले क्या करेंगे, ए और बी की उम्रों का तनासुब लिखेंगे। ये ए तनासुब, ये हो गया बी, कितना है इनकी उम्रों का तनासुब? अभी देखिए आठ निस्बत सात है। ओके, अब दस साल बाद बोल रहा है, यानी जमा कितना करेंगे हम यहाँ पर दस करेंगे। दस साल बाद उम्रों का तनासुब कितना हो गया? देखिए तेरह निस्बत बारह हो गया। ओके, अब तेरह निस्बत बारह हो गया। अब हम क्या करेंगे, सबसे पहले कितने तनासुब बराबर कितने साल होता है, देखिए बारह आठ ही छियानवे और तेरह सात ही इक्यानवे, यानी यहाँ पर हम निकालेंगे छियानवे माइनस इक्यानवे, जितना भी आता है उनकी माइनस करनी है। कितना आ रहा है देखिए ये पांच तनासुब आया। अब हम कितने साल के बराबर होता है वो निकालेंगे। देखिए तेरह दहाएं एक सौ तीस और बारह दहाएं एक सौ बीस, इनकी माइनस करेंगे, कितना आता है देखिए दस, यानी पांच तनासुब बराबर दस साल के होता है। तो एक तनासुब कितने के होगा, तो दस को पाँच से तकसीम करेंगे तो एक तनासुब बराबर हो जाएगा दो साल के बराबर। अब एक तनासुब बराबर दो साल के हो गया। हमको क्या बोला है, इनकी उम्रों के दरमियान फर्क क्या है, तो सबसे पहले तो हम इनकी मौजूदा उम्र निकालेंगे। ओके, अब देखिए एक तनासुब बराबर हमारा कितने साल आया, दस साल आया। ओके, अब देखिए यहाँ पर भी देख सकते हैं डायरेक्टली इनके तनासुब में कितना डिफरेंस है, एक का ही डिफरेंस है, एक तनासुब का डिफरेंस है। ए का तनासुब आठ है, बी का तनासुब सात है, यानी कितने तनासुब का डिफरेंस है एक, और एक तनासुब यानी कितने साल है, देखिए दो साल है, मतलब इनके बीच में फिर कितने साल का डिफरेंस है, एक तनासुब का डिफरेंस है यानी दो साल का डिफरेंस है। ओके, तो देखिए डायरेक्टली भी हमारा आंसर आ गया, या हम उनकी उम्र निकाल कर भी आंसर निकाल सकते हैं। देखिए कैसे, सबसे पहले तो एक तनासुब यानी हमारा दो साल हो गया। ओके, अब इसके जरिए हम क्या करेंगे, इनकी मौजूदा उम्र निकाल देंगे। ओके, देखिए अब इसका ए का कितना है, आठ है तनासुब, तो ए की उम्र निकलेंगी, ए की निकलेंगी आठ ज़रब दो, कितनी निकल गई है सोलह साल। बी का कितना है सात है, तो बी की उम्र कैसे निकलेंगी सात ज़रब दो, कितना आ गया ये चौदह। इन दोनों की तफरीक करेंगे तो कितना आ गया ये दो साल, यानी इनके बीच में देखिए कितना फर्क आ रहा है दो साल का। तो आप तनासुब का डिफरेंस निकाल के भी कर सकते थे कि इनके तनासुब में आठ और सात यानी एक तनासुब का फर्क है, और एक तनासुब यानी कितने साल आया था हमारा दो साल, यानी इनकी उम्रों के बीच में दो साल का फर्क है। ओके, तो इस हिसाब से ऑप्शन नंबर ए जो है यहाँ पर इसका सही जवाब होगा। ऑप्शन नंबर ए जो है यहाँ पर इसका सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है, पी और क्यू की उम्रों का तनासुब छः निस्बत पाँच है और इनकी उम्रों की जमा चौवालीस साल है। आठ साल बाद इनकी उम्रों का तनासुब क्या होगा? तो देखिए सबसे पहले तो हम मौजूदा उम्र मालूम करेंगे, उसके बाद हम आठ साल की उम्र मालूम करके उनका तनासुब मालूम करेंगे। तो देखिए सबसे पहले हम क्या करेंगे, एक तनासुब यानी कितने साल होता है सबसे पहले आपको ये मालूम करना है। तो देखिए तनासुब कितना दिया गया है छः, तो हम कंसीडर करेंगे ये कितना है छः एक्स और पाँच एक्स है। ओके, इनका तनासुब कितना है छः एक्स और पाँच एक्स है, सॉरी तनासुब छः छः निस्बत पाँच दी गई, तो हम फर्ज करेंगे पी की, पी की जो उम्र है वो छः एक्स है और क्यू की जो उम्र है वो पाँच एक्स है। अब इनकी उम्रों की जमा कितनी हो रही है, देखिए चौवालीस साल हो रही है, तो ये कितना आ जाएगा देखिए ग्यारह एक्स बराबर चौवालीस। ओके, तो एक्स की वैल्यू कैसे आएंगी देखिए चौवालीस बटे ग्यारह, यानी चौवालीस को ग्यारह से तकसीम करेंगे तो चार आ रही है, यानी एक्स की वैल्यू कितनी है हमारी चार। ओके, तो अब x की वैल्यू चार आ गई, तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, जो चार एक्स और पाँच सॉरी जो पाँच एक्स और छः एक्स हमने लिए ना, यहाँ पर हम उनकी वैल्यू रख के उनकी मौजूदा उम्र मालूम करेंगे। ओके, तो देखिए छः एक्स, तो छः एक्स यानी कितना हो जाएगा ये छः ज़रब चार बराबर चौबीस, और यहाँ पर कितना है पाँच एक्स, यानी कितना हो जा रहा है पाँच ज़रब चार बराबर पाँच ज़रब चार बराबर कितना हो रहा है ये बीस। ओके, यानी ये हो गया चौबीस और ये हो गया बीस। अब देखिए ये इनकी मौजूदा उम्रें आ रही हैं चौबीस साल और बीस साल। अब आठ साल के बाद इनकी उम्रों का तनासुब पूछा है, तो ये मौजूदा उम्र में हम क्या करेंगे आठ साल जमा करेंगे। ओके, तो देखिए हम क्या करेंगे अभी, ए की मौजूदा उम्र कितनी आई थी, देखिए ए की मौजूदा उम्र आई थी हमारी चौबीस साल और बी की मौजूदा उम्र कितनी आई थी हमारी, बी की मौजूदा उम्र आई थी बीस साल। अब हमको आठ साल बाद तनासुब पूछा है, तो हम क्या करेंगे दोनों में भी आठ आठ जो है यहाँ पर जमा कर देंगे। ओके, तो चौबीस में आठ अगर हम जमा करते हैं तो कितना होता है ये बत्तीस होता है, और बीस में आठ जमा करते तो कितना होता है ये अट्ठाईस। अब इनकी उम्रों का तनासुब हमको मालूम करना है, तो हम क्या करेंगे इनको तनासुब में लिख लेंगे। अब देखिए बत्तीस और आठ कौन से एक टेबल में आते हैं, तो ये आते हैं चार के टेबल में। देखिए चार के टेबल में ये आता है चारा चारा आठ है बत्तीस। ओके, और सा ये आता है सात के टेबल सात नंबर पे चारा सात अट्ठाईस, ये चार चार कैंसिल हो गया, कितना आया इनका तनासुब आठ निस्बत सात जो है इनकी आठ साल के बाद की उम्रों का तनासुब आया। देखिए बहुत ही कम वक्त में हमारे सवालात जो है यहाँ पर सॉल्व हो रहे हैं, तो इस हिसाब से अगर देखेंगे तो ऑप्शन नंबर बी जो है आठ निस्बत सात इसका सही जवाब होगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है, मुस्कान की आठ साल पहले शादी हुई थी। ओके, आज उसकी आज उसकी उम्र उसकी शादी के वक्त उसकी उम्र की एक सही दो बटे सात गुना है। मौजूदा हाल में इसकी बेटी की उम्र इसकी उम्र का छठा हिस्सा है। तो तीन साल पहले इसकी बेटी की उम्र क्या थी? तो देखिए मुस्कान की शादी कब हुई थी? आठ साल पहले। आज इसकी उम्र उसकी शादी के वक्त की उम्र का कितना है? एक सही दो बटे सात, यानी कितना आ जा रहा है ये देखिए सात एक सात और ये दो मिलाए तो नौ, यानी ये आ रहा है नौ बटे सात, यानी उसकी शादी के वक्त उम्र का तनासुब है सात और अभी की उम्र कितनी है उसके नौ, उसका तनासुब है। ओके, अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, देखिए ये जो डिफरेंस है इनका, वो ये जो तनासुब का डिफरेंस है ये कब कब का डिफरेंस है, शादी के वक्त का और शादी के बाद का, यानी आज का। तो कितना डिफरेंस आ रहा है देखिए इनके बीच में नौ निस्बत नौ माइनस सात यानी दो निस्बत का डिफरेंस आ रहा है। और ये डिफरेंस कितने साल के बराबर है? आठ साल के बराबर है, क्योंकि एक जो तनासुब है वो आठ साल यानी शादी के वक्त का है और दूसरा जो तनासुब है वो शादी के बाद का है यानी आठ साल बाद का है। ओके, तो यहाँ पर कितना डिफरेंस आ रहा है? दो, यानी दो निस्बत बराबर कितना हो रहा है हमारा आठ साल। तो एक निस्बत बराबर कितना हो जाएगा हमारा? चार साल हो जाएगा। ओके, अब क्या पूछा गया है, मौजूद मौजूदा हाल में उसकी बेटी की उम्र उसकी उम्र का छठा हिस्सा है। तो सबसे पहले हम मुस्कान की मौजूदा उम्र मालूम करेंगे। तो देखिए आठ साल पहले का जो तनासुब है वो सात तनासुब है और अभी आठ साल के बाद का जो तनासुब है वो कितना है, नौ तनासुब है। तो हम क्या करेंगे, एक तनासुब बराबर चार साल आया हमारा, तो नौ तनासुब यानी कितना, तो हम क्या करेंगे नौ को जो है चार से ज़रब देंगे, कितना आ रहा है, छत्तीस आ रहा है। ओके, यानी अभी फिलहाल में मुस्कान की उम्र कितनी है, छत्तीस साल है। कितनी आ रही है देखिए मुस्कान की मौजूदा उम्र कितनी है, उसकी मौजूदा उम्र आ रही है छत्तीस साल। अब उसकी बेटी जो है उसकी उम्र का छठा हिस्सा है, यानी छत्तीस साल के छः बराबर हिस्से करेंगे तो उसकी बेटी उसमें से एक हिस्सा आएगा। तो छत्तीस के छः बराबर हिस्से करेंगे यानी इसको छः से डिवाइड कर देंगे। ओके, तो छः का छः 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 छत्तीस, यानी उसकी बेटी की उम्र कितनी आ रही है फिर यहाँ पर बेटी की उम्र आ रही है यहाँ पर छः साल। ओके, तो देखिए इस तरह से आपको ये सवालात को सॉल्व करना है। तो छः साल कहाँ पर दिया गया है, देखिए ऑप्शन नंबर सी जो है यहाँ पर छः साल इसका सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है, माँ की उम्र अपनी बेटी की उम्र की तीन गुना है। अब देखिए तीन गुना यानी कि यानी अगर माँ की उम्र एक है तो बेटी की उम्र तीन होगी, एक का एक का तीन गुना कितना हो जाता है तीन। माँ की उम्र अगर दो है, सब सॉरी बेटी की उम्र अगर दो है तो माँ की उम्र कितनी हो जाएगी छः, यानी तीन से ज़रब देंगे। ओके, तो तीन गुना का मतलब क्या होता है कि जितनी भी बेटी की उम्र है उसमें तीन ज़रब देंगे तो उतनी माँ की उम्र आ जाएंगी। तो हमेशा हम बेस किसको मानकर चलेंगे, एक को, यानी सब फर्ज करेंगे कि बेटी की जो उम्र है वो एक साल है तो माँ की उम्र कितनी, एक तनासुब है मतलब, तो माँ की उम्र कितनी हो जाएगी उसका तीन गुना यानी तीन तनासुब हो जाएंगी। ओके, तो यहाँ पर ये आ गया बेटी और माँ की उम्र का तनासुब। ओके, तो यहाँ पर क्या करेंगे, माँ की उम्र बोला है ना, तो माँ की उम्र तीन तनासुब है और बेटी की उम्र एक है। बारह साल बाद माँ की उम्र उसकी बेटी की उम्र की दो गुना हो जाएंगी। अब बारह साल बाद बोला, इसके लिए जमा हम क्या करेंगे, दोनों तरफ बारह करेंगे, कितनी हो जाएंगी बेटी की उम्र, बेटी की उम्र यानी यहाँ पर फिर से एक आएगा, माँ की उम्र, सॉरी माँ की उम्र बेटी की उम्र की दो गुना हो जाएंगी, तो कितनी गुना हो जाएंगी, दो गुना, यानी एक का दो गुना कितना होता है, दो ही होता है। ओके, अब यहाँ पर हम एक निस्बत बराबर कितने साल आता है वो मालूम करेंगे और उसके हिसाब से बेटी की मौजूदा उम्र हम यहाँ पर मालूम कर लेंगे। ओके, तो अब एक तनासुब यानी कितने साल होता है ये देखिए कैसे मालूम करेंगे, तीन एका तीन, दो एका दो, यानी तीन माइनस दो करेंगे तो कितना आता है, एक आता है। उसके बाद क्या करेंगे हम, देखिए साल मालूम करेंगे, बारह दूनी चौबीस, ओके, और बारह एका बारह, तो कितना आएगा ये चौबीस माइनस बारह यानी कितना आ रहा है बारह, यानी एक तनासुब बराबर बारह साल आ रहा है। तो बेटी की मौजूदा उम्र क्या है, तो देखिए बेटी की मौजूदा उम्र भी अगर देखें तो एक ही तनासुब है और बाद की उम्र भी देखें तो एक ही तनासुब है, क्योंकि फ़र्क तो बदलने वाला है नहीं। तो यानी यहाँ पर कितना आ जाएगा, एक तनासुब यानी कितना बारह साल, तो बेटी की उम्र कितनी हो गई फिर यहाँ पर बारह साल हो गई। ओके, तो इस हिसाब से अगर हम देखेंगे तो ऑप्शन नंबर ए जो है यहाँ पर इसका सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है, नोमान साहब की उम्र उनके बेटे की उम्र के तीन गुना है, यानी अगर नो बेटा एक साल का है तो नोमान साहब का कितना आएगा, तीन आएगा। ओके, इस तरह से हमको कंसीडर करना है। जब भी इस तरह से गुना या निस्बत में जवाब सवाल दिए जाएंगे तो हमको क्या करना है, एक को कंसीडर मान के चलना है, यानी बेटे की उम्र कितनी मानेंगे हम, एक, तो बाप की उम्र कितनी आ जाएगी उसकी तीन गुना यानी तीन आ जाएंगे। अब छह साल बाद इनकी उम्रों का तनासुब कितना हो रहा है, पाँच निस्बत दो, तो नोमान साहब की मौजूदा उम्र क्या है मालूम करेंगे। तो इसके लिए भी सबसे पहले हम क्या करेंगे, एक तनासुब यानी कितने साल होता है ये मालूम करेंगे। तो देखिए अगर बेटे की उम्र एक है तो नोमान साहब की उम्र कितनी आएंगी, तीन आएंगी। ओके, अब यहाँ पर कितने साल की बात हो रही है, छह साल की, यानी यहाँ पर भी छह जमा का, यहाँ पर भी छह जमा का, इनकी उम्रों का तनासुब कितना हो जाएगा, पाँच निस्बत दो, ये हो गया इनकी उम्रों का तनासुब पाँच निस्बत दो हो गया। ओके, अब यहाँ पर देखिए क्या है, पाँच तिया पंद्रह, दो एका दो, क्या करेंगे हम माइनस करेंगे, पंद्रह माइनस दो। देखिए यहाँ पर जो तनासुब आना चाहिए था वो दो निस्बत पाँच, क्योंकि नो, नोमान साहब जो है वो वालिद है ना, तो वालिद का यहाँ पर आएगा। ओके, ये वालिद आ जाएंगे इधर और इधर जो है उनका बेटा आ जाएगा। ओके, तो यहाँ पर इनका कितना आ रहा है देखिए अभी दो तिया छः, पाँच एका पाँच, यानी छः माइनस पाँच अगर हम करेंगे तो कितना आता है एक। उसके बाद हम साल का डिफरेंस निकालेंगे कितना आता है, देखिए ये कितना आ गया, देखिए छः पंचे तीस और छः दूनी बारह, यानी ये आया तीस माइनस बारह, कितना आ गया ये अठारह साल। यानी देखिए एक तनासुब बराबर होता है अठारह साल के। ओके, तो अब एक तनासुब अठारह साल के होता है तो नोमान साहब की मौजूदा उम्र कैसे मालूम करेंगे, तो उनकी मौजूदा उम्र का तनासुब कितना दिया गया है, तीन गुना दिया गया है, यानी एक तनासुब किसका है, बेटे का, यानी बेटे की उम्र अठारह साल है तो नोमान साहब की उम्र कितनी होगी, उससे तीन गुना ज़्यादा है ना, मतलब अठारह को क्या करेंगे हम यहाँ पर तीन से ज़रब देंगे, तब नोमान साहब की उम्र कितनी निकलेंगी, चौपन साल। तो यहाँ पर कितनी आ रही है नोमान साहब की उम्र, चौपन साल आ रही है। ओके, तो इस हिसाब से अगर हम देखेंगे तो कौन सा ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट होगा, देखिए ऑप्शन नंबर सी जो यहाँ पर करेक्ट होगा, चौपन साल।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है इसका, ए और बी की उम्रों का तनासुब बित तरतीब तीन निस्बत पाँच है, बी और सी की उम्र का तनासुब बित तरतीब दो निस्बत तीन है। अगर ए की उम्र सी की उम्र की दो बटे पाँच गुना हो तो ए की उम्र मालूम कीजिए। तो देखिए यहाँ पर हमको उम्र में कोई यहाँ पर किसी की भी एक उम्र नहीं दी गई हमको, यानी यहाँ पर जो मालूमात है वो अधूरी है, तो इसके लिए जवाब क्या होगा, इनमें से कोई नहीं जो है इसका यहाँ पर जवाब होगा। क्योंकि हमको क्या बोला है कि ए, जो ए की उम्र है वो सी की उम्र की दो बटे पाँच गुना है, लेकिन ए की उम्र कितनी है वही नहीं दी गई है ना इसमें, तो दो बटे पाँच गुना हम कैसे निकालेंगे या फिर ए की उम्र हम कैसे निकालेंगे, किसी की भी एक की तो भी उम्र यहाँ पर दी जानी चाहिए थी, तब हम इस सवाल को सॉल्व कर सकते थे। सिर्फ तनासुब के जरिए हम इस सवाल को सॉल्व नहीं करेंगे। ओके, तो यहाँ पर जो है इसका जो, जो सही जवाब होगा वो क्या होगा, ऑप्शन नंबर डी, इनमें से कोई नहीं। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, दस साल पहले ए वालिद की उम्र उसके बेटे की उम्र की तीन गुना थी। ओके, दस साल बाद वालिद की उम्र उनके बेटे की दो गुना हो जाएंगी। की उम्र अगर हम यहाँ पर कंसीडर करते हैं एक, तो वालिद की उम्र कितनी आ जाएगी, तीन गुना यानी तीन। ये दस साल पहले की बात हो रही है। अब दस साल बाद, ओके, दस साल पहले और दस साल बाद देखिए दोनों का डिफरेंस अगर हम निकालेंगे तो हमको यहाँ पर इनकी जमा करनी है, यानी टोटल कितना हो रहा है, बीस साल। तो यहाँ पर हम लेंगे बीस साल लेंगे। ओके, क्योंकि दस साल पहले की उम्र दी गई है का तनासुब और दस साल बाद की। ओके, तो अगर हम प्रेजेंट से देखेंगे, प्रेजेंट अगर यहाँ पर है तो ये ऊपर माइनस हो जाएगा दस साल पहले और ये हो जाएगा दस साल बाद। तो यहाँ से यहाँ तक कितने साल लगेंगे आने के लिए, बीस साल लगेंगे। ओके, तो ये दस साल पहले का तनासुब दिया गया है एक निस्बत तीन यानी तीन गुना, और उसके बाद दस साल बाद का यानी कितना डिफरेंस आएगा यहाँ पर, बीस साल का डिफरेंस आएगा। कितना तनासुब हो गया था वो, बेटे का दो गुना, यानी बेटे की एक है तो वालिद का हो जाएगा दो गुना। ओके, अब यहाँ पर क्या करेंगे हम, देखिए ये आ जाएगा तीन एका तीन, दो एका दो, यानी तीन में से दो गए तो कितना आएगा, एक तनासुब। अब एक तनासुब कितने साल के बराबर है, तो देखिए ये बीस दूनी चालीस और बीस एका बीस, यानी ये आ जाएगा चालीस माइनस बीस, कितना आ रहा है बीस, यानी एक तनासुब बराबर आ रहा है बीस साल के। ओके, तो वालिद की उम्र हम अब मालूम करेंगे। अगर वालिद की मौजूदा उम्र मालूम करनी है तो देखिए पहले यहाँ पर वालिद की ये दस साल पहले की उम्र का तनासुब दिया गया, तो तीन निस्बत बीस, सॉरी तीन ज़रब बीस अगर हम लेंगे तो साठ साल जो है ये वालिद की दस साल पहले की उम्र आ रही है। ओके, अब दस साल बाद यानी अभी प्रेजेंट की अगर मालूम करना है तो इसमें दस ऐड करना पड़ेगा, तो यह आ जाएगा इनकी सत्तर साल। एक्चुअली सवाल अधूरा है तो हम यहाँ पर वालिद और बेटे दोनों की उम्र मालूम कर लेंगे। तो बेटे की उम्र कितनी आ रही है, देखिए दस साल पहले बेटे की उम्र कितनी है, बीस साल है, तो दस साल यानी के बाद यानी अभी फिलहाल में उसकी उम्र कितनी हो जाएंगी, जमा दस करेंगे तो तीस साल हो जाएंगी। ओके, और अगर इनका तनासुब निकालना है तो ये जीरो ये जीरो कैंसिल, तीन निस्बत सात जो है बेटे और वालिद की उम्र का जो है तनासुब यहाँ पर आएगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है, पी और क्यू की उम्र का तना की उम्र का तनासुब चार निस्बत पाँच है और पी और आर की उम्र का तनासुब पाँच निस्बत छः है। अगर तीनों की उम्र की जमा सिक्स उनसत्तर साल है तो क्यू की उम्र क्या है। देखिए अब यहाँ पर तनासुब कितना दिया गया है, सबसे पहले पी और क्यू का लिखेंगे, ये पी, ये ओके आर, पी और ये क्यू का तनासुब कितना दिया गया है। देखिए पी और क्यू का तनासुब कितना है, चार निस्बत पाँच है, ओके। और आर और पी का तनासुब कितना है, पाँच निस्बत छः, तो ये आ जाएगा पाँच, ये आ जाएगा छः, ओके। ये इनका तनासुब दिया गया है। तो यहाँ पर क्या करेंगे, वापस चार रिपीट करेंगे और यहाँ पर क्या करेंगे, हम पाँच को रिपीट करेंगे, ओके। अब इनके हम लोग एडिशन कर लेंगे, कितनी एडिशन आती है इनकी देखेंगे। तो देखिए इसकी जो है तीनों की उम्र का तनासुब की जमा कितनी कहा गया है पहले वो निकाल लेंगे। कितना कहा गया है इनकी उम्रों का तनासुब, तो देखिए ये कितना आ रहा है छः चौक चौबीस, ये कितना आ रहा है चारा पंचे बीस और ये कितना आ रहा है पाँचा पाँचा पच्चीस। तो इनकी उम्रों की जमा कितनी बोली है, देखिए चौबीस चौबीस एक्स हम इसको कंसीडर करें क्योंकि ये तनासुब आया है, चौबीस एक्स जमा बीस एक्स जमा कितना आ जाएगा पच्चीस एक्स, ओके। चौबीस बीस और पच्चीस हम यहाँ पर लेंगे। तो देखिए चौबीस एक्स जमा बीस एक्स जमा पच्चीस एक्स, क्योंकि ये निस्बत है, ये एक्चुअल उम्र नहीं है, कितने साल के बराबर है, सिक्सटी नाइन ईयर्स के बराबर है, ओके। अब इन सब की जमा भी जो है ये सिक्सटी नाइन ही आती है, यानी sixty nine x is equal to आ गया सिक्सटी नाइन। तो एक्स इज इक्वल टू कितना आ जाएगा, वन आ जाएगा, क्योंकि ये सिक्सटी नाइन ये सिक्सटी नाइन क्या हो गया, यहाँ से कैंसिल हो गया, तो एक्स कितना आ गया, वन आ गया। अब हमको क्या पूछा है, पी की सॉरी क्यू की उम्र पूछा है। अब क्यू का तनासुब कितना दिया गया था, देखिए पी और क्यू की उम्र का तनासुब चार निस्बत पाँच था, यानी पाँच जो है यहाँ पर क्यू की उम्र का तनासुब दिया गया था, ओके। तो क्यू की उम्र इस हिसाब से कितनी आ जाएंगी, एक एक तनासुब बराबर कितना है, हमने जो निकाले थे देखिए पच्चीस एक्स, यहाँ पर क्यू की उम्र आ रही थी तो पच्चीस ज़र्ब एक करेंगे यानी कितना आ जाएगा, इसकी उम्र जो आ जाएंगी पच्चीस साल आ जाएंगी, ओके। तो क्यू की उम्र कितनी आ रही है इस हिसाब से अगर हम देखेंगे तो ऑप्शन नंबर सी जो है पच्चीस साल यहाँ पर इसका सही जवाब होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है, दस साल पहले एक आदमी की उम्र अपने बेटे की उम्र की सात गुना थी, दो साल बाद उसकी उम्र का दो गुना उसके बेटे की उम्र के पांच गुना के बराबर होगा, तो बेटे की मौजूदा उम्र क्या है।
अब देखिए सबसे पहले क्या निकालेंगे हम, दस साल पहले एक आदमी की उम्र, तो दस साल पहले कितनी थी, सपोज यहाँ पर अगर हम लेंगे आदमी पहले और फिर लेंगे अगर बेटा, तो कितना आएगा ये सात निस्बत एक, क्योंकि बेटे की उम्र अगर एक है तो वालिद की उम्र सात गुना यानी सात हो जाएगी। अब देखिए क्या कह रहा है, दो साल बाद उसकी उम्र का दो गुना। अब दस साल पहले और दो साल बाद दोनों का एडिशन करेंगे तो कितना डिफरेंस आ रहा है, यहाँ पर बारह साल का डिफरेंस आ रहा है। ओके, तो ये आ जाएगा सात निस्बत एक और जमा कितनी करेंगे बारह साल, क्योंकि दस साल पहले और दो साल बाद यानी मौजूदा उम्र से अगर हम देखेंगे तो दस साल पहले और आज से दो साल बाद, तो दोनों का डिफरेंस निकलता है बारह साल का। उसके बाद क्या कह रहा है देखिए, दो साल बाद उसकी उम्र का दो गुना। अब देखिए उसकी उम्र का दो गुना यानी किसका, वालिद की उम्र का, यानी हम वालिद की उम्र कंसिडर करेंगे एफ, तो दो एफ हो जाएगा वालिद की उम्र किसके बराबर है, बेटे की उम्र के पाँच गुना के बराबर, यानी बेटे की उम्र अगर हम कंसिडर करेंगे एस, तो एस का कितना गुना हो जाएगा, ये पाँच गुना हो जाएगा। ओके, तो अब यहाँ पर अगर हम ये एस को इधर लेकर आ जाएंगे तो ये अपॉन में आ जाएगा और ये क्या हो जाएगा पाँच बटे दो इनका तनासुब आ रहा है, यानी बारह साल के बाद जो बारह साल का डिफरेंस है उनका तनासुब कितना आ रहा है यहाँ पर पाँच और ये आ रहा है दो। ओके, अब इस हिसाब से हम क्या करेंगे, तनासुब और साल मालूम करेंगे कि एक तनासुब यानी कितने साल होता है। अब हम इनका क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे, सात दूनी चौदह, पाँच एका पाँच, तो ये आ जाएगा चौदह माइनस पाँच। ओके, अब इनका निकालेंगे हम, उसके बाद चौदह माइनस पाँच कितना होता है नौ। उसके बाद क्या निकालेंगे, साल निकालेंगे। अब ये तो आगे नौ निस्बत, साल कितने आते हैं देखिए, बारह दूनी चौबीस और बारह पंचे साठ, यानी साठ में से चौबीस माइनस अगर करते हैं तो कितना आता है छत्तीस, यानी नौ निस्बत बराबर छत्तीस साल है। कितना है, नौ निस्बत बराबर छत्तीस साल है, तो एक निस्बत यानी कितना, छत्तीस को नौ से तकसीम करेंगे तो कितना आता है चार साल, यानी एक निस्बत आ रहा है चार साल के। तो बेटे की मौजूदा उम्र जो है यहाँ पर हमको मालूम करनी है। ओके, तो देखिए बेटे की मौजूदा उम्र यानी ये एक निस्बत बराबर चार साल। अब हमको यहाँ पर दस साल बाद का जो तनासुब दिया गया है, दस साल दस साल पहले का तनासुब है ये एक, तो एक बराबर चार साल आ रहा, तो दस साल के बाद यानी अभी जो फिलहाल चार साल है तो दस साल के बाद कितनी हो जाएंगी वो दस जमा चार यानी चौदह साल होंगी, क्योंकि ये जो एक तनासुब दिया गया है सवाल में क्या कहा गया है, दस साल पहले का तनासुब है ये, यानी एक बराबर चार साल जो आ रहा है ये दस साल पहले का तनासुब आ रहा है, तो अभी मौजूदा यानी दस साल बाद की बात हम कर रहे हैं, तो यहाँ पर कितना आ जाएगा ये चौदह साल आ जाएगा। तो ऑप्शन नंबर सी जो है यहाँ पर इसका सही जवाब होगा चौदह साल। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है, ए बी और सी की उम्र का तनासुब तीन निस्बत छः निस्बत सात है। अगर बी और सी की उम्र का फर्क दस साल का है, ओके, इनकी उम्र का फर्क कितने साल का है, दस साल का है, तो ए और बी की उम्र के बीच का फर्क क्या होगा। तो सबसे पहले हम इनका तनासुब लिखेंगे, कितना तनासुब है देखिए ए बी और सी, इनका तनासुब कितना है देखिए तीन छः और ये है सात, इनका तनासुब आ रहा है। अब सवाल में क्या कहा गया है देखिए, बी और सी की उम्र का फ़र्क, बी और सी की उम्र का फ़र्क यानी देखिए यहाँ पर बी और सी की उम्र में तनासुब का फ़र्क कितना है, एक है, और उम्र का फ़र्क कितना आ रहा है, दस साल, यानी एक तनासुब बराबर आ रहा है दस साल। ओके, तो क्या पूछा है, ए और बी की उम्र के बीच का फ़र्क कितना होगा, तो इनके बीच का तनासुब का फ़र्क कितना है, देखिए तीन का फ़र्क है, यानी एक तनासुब का फ़र्क यानी दस साल, तो तीन तनासुब का फ़र्क यानी कितने साल, तो तीन को क्या करेंगे हम दस से ज़र्ब दे देंगे, तो कितना आ जाएगा ये तीस साल जो है यहाँ पर इनकी उम्र का फ़र्क आ रहा है ए और बी की उम्र का। ओके, तो इस हिसाब से अगर देखेंगे तो ऑप्शन नंबर डी जो है यहाँ पर इसका सही जवाब होगा तीस साल।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है, दो लोगों की उम्रों में बीस साल का फ़र्क है। अगर पाँच साल पहले बड़े आदमी की उम्र छोटे वाले की उम्र से पाँच गुना थी तो इनकी मौजूदा उम्रें मालूम कीजिए। अब देखिए बीस साल पहले का जो तनासुब दिया गया है वो कितना दिया गया, सॉरी पाँच साल पहले का जो तनासुब दिया गया वो कितना है, छोटे वाले की उम्र से पाँच गुना, यानी छोटे वाले की अगर एक है तो बड़े वाले की कितनी हो जाएंगी, पाँच हो जाएंगी। लेकिन ये जो जो दिया गया है ये तनासुब कब का है, बीस साल पहले का। तो देखिए इनके बीच का फ़र्क कितना आ रहा है, सॉरी पाँच साल पहले का है ये। अब इनके बीच फ़र्क कितना आ रहा है, देखिए चार तनासुब का फ़र्क आ रहा है। अब चार तनासुब का फ़र्क है, लेकिन उम्रों में फ़र्क कितने साल का बोला गया है, बीस साल का फ़र्क बोला गया, यानी तनासुब में फ़र्क अगर हम देखेंगे तो चार का आ रहा है और साल में अगर देखेंगे तो बीस का, तो यानी चार तनासुब बराबर बीस साल होता है। तो एक तनासुब यानी कैसे निकालेंगे, बीस को चार से तकसीम करेंगे तो कितना आता है, पाँच का, यानी एक तनासुब बराबर आता है यहाँ पर पाँच साल। ओके, अब देखिए इस हिसाब से हम क्या करेंगे, एक तनासुब यानी हमारा पाँच साल आ गया, तो हम पाँच साल पहले की उम्र निकालेंगे तो हमको मौजूदा उम्र मालूम हो जाएगी। तो देखिए ये पाँच साल पहले की उम्र का तनासुब यहाँ पर दिया गया है, तो देखिए एक तनासुब बराबर आया पाँच, यानी बेटे की पाँच साल पहले कितनी उम्र थी, पाँच, वालिद की उम्र कितनी है, देखिए यहाँ पर पाँच दी गई है, तो वालिद की उम्र कितनी आ जाएंगी पाँच साल पहले, देखिए पाँच ज़र पाँच कितनी आ जाएंगी, पचा पचा पच्चीस आएंगी, यानी ये इनकी उम्रें जो है ये पाँच साल पहले की है। अब अगर इनकी मौजूदा उम्र मालूम करनी यानी पाँच साल बाद की हम बात कर रहे हैं, तो इनमें हम क्या करेंगे, पाँच ऐड करेंगे, यानी बेटे की आ गई दस साल और वालिद में पाँच ऐड करेंगे तो कितनी आ गई वालिद की, तीस साल, यानी कितना आ रहा है इसका जवाब, दस साल और तीस साल इसका जवाब आ रहा है। तो इस हिसाब से अगर हम देखेंगे तो क्या सही होगा, इसका ऑप्शन नंबर बी इसका सही जवाब होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है, बितरतीब तीन साल के फ़र्क पर जन्म लेने वाले पांच बच्चों की उम्र का औसत साठ साल है, सबसे छोटे बच्चे की उम्र क्या है। तो देखिए अब यहाँ पर औसत साठ साल दिया है, तो इनकी उम्रों की जमा कितनी आएंगी वो हम कैसे निकालेंगे। देखिए सॉरी बच्चों की उम्रों की एक्चुअली ये जमा है, औसत नहीं है, ये इनकी जमा दी गई है साठ साल, तो इनका औसत कैसे निकालेंगे, तो देखिए साठ को हम क्या करेंगे, पाँच से तकसीम करेंगे, तो बारह जो है इनका औसत आ रहा है, कितना आ रहा आ रहा है, बारह जो है इनका औसत आ रहा है। ओके, अब यहाँ पर देखिए हम कंसीडर करेंगे कि जो सबसे छोटे बच्चे की उम्र क्या है हमको ये निकालना है। तो हम कंसिडर करेंगे जो सेंटर का बच्चा है वो एक्स है। अब पांच बच्चे हैं यानी तीन तीन साल के डिफरेंस पर, यानी नेक्स्ट वाला जो होगा वो कैसा होगा, इसके बाद वाले जो होंगे वो होंगे एक्स प्लस थ्री और इसके नेक्स्ट वाला होगा एक्स प्लस सिक्स। और इससे पहले के, क्योंकि हमने सेंटर का बच्चा जो है वो मानकर चले कि वो क्या है, एक्स है सेंटर का, तो इसके आगे के दो बच्चे और इसके पीछे के दो बच्चे, तो तीन तीन साल के डिफरेंस पर आएंगे ना, तो एक होगा एक्स प्लस तीन, फिर एक्स प्लस तीन से बड़ा होगा वो होगा एक्स प्लस छः, और इधर अगर हम देखेंगे तो इससे छोटा होगा एक्स माइनस तीन, ओके। और एक्स माइनस तीन से छोटा अगर हम देखेंगे तो ये हो जाएगा एक्स माइनस एक्स माइनस छः होगा, ओके। अब हमको क्या पूछा है, सबसे छोटे वाले बच्चे की उम्र। तो देखिए सबसे छोटा ये वाला है, ओके। तो इसकी उम्र कैसे निकालेंगे, एक्स की कीमत कितनी है हमारी यहाँ पर बारह आ गई, क्योंकि बारह जो है इनका औसत है, ओके। यानी सेंटर वाला जो बच्चा रहता है वो औसत अगर हम उसको कंसीडर करें, क्योंकि वो बीच का औसत आता है, ओके। जो बीच के जो दरमियान में जो नंबर होता है, हम कोई भी नंबर अगर ले लेंगे तो जो दरमियान का नंबर होता है वो क्या होता है एक्चुअल में, एक्स की वैल्यू यानी औसत होता है वो। तो यहाँ पर बारह साल जो है ये सेंटर वाले बच्चे की वैल्यू आ गई, यानी जो औसत आया वो बारह साल आया। अब दो बच्चे इससे बड़े हैं और दो बच्चे इससे छोटे हैं, तो बड़े वाले कितने आएंगे, बारह प्लस तीन हो जाएगा, कितना हो जाएगा ये बारह और तीन कितना आएगा पंद्रह, पंद्रह और तीन कितना होगा ये अठारह। और इससे छोटे वाले कैसे होंगे, एक होगा बारह में से तीन निकाले तो कितना आता है नौ, और और उससे आखिरी वाला सबसे छोटा कितना होगा, बारह में से छः निकाले यानी ये आ जाएगा छः साल का। कितने का आएगा सबसे छोटा बच्चा, छः साल का आ जाएगा, ओके। तो देखिए कंफ्यूज नहीं होना है आपको। देखिए सबसे पहले क्या कंसिडर करेंगे हम, एक्स बच्चा जो है ये दरमियान का है, ओके, एक्स प्लस थ्री तीन तीन साल के डिफरेंस पर है, ये दो इससे बड़े हैं, एक्स प्लस सिक्स, ओके, ये एक्स है, उसके बाद ये एक्स प्लस थ्री और ये एक्स प्लस सिक्स, ओके। और यहाँ पर अगर हम देखेंगे तो ये x माइनस थ्री और ये x माइनस सिक्स। अब इनका जो औसत निकलेगा वो दरमियान का निकलेगा, तो यहाँ पर एक्चुअली ये जमा दी गई है साठ साल, तो औसत कैसे निकालेंगे, पांच बच्चों की उम्रों की जमा साठ साल है, तो साठ को जब हम पाँच से तकसीम करेंगे तो कितना आता है बारह, यानी ये जो बारह आएगा ये बीच वाले बच्चे की उम्र आ जाएंगी जो कि दरमियान में मौजूद है। अब इससे बड़े वाले की उम्र निकालना है तो एक्स जमा तीन यानी बारह जमा तीन, बारह जमा छः, और इससे छोटे वालों की निकालना है तो बारह माइनस तीन और बारह माइनस छः, तो सबसे छोटे वाला जो है वो x माइनस छः है, यानी बारह माइनस छः कितना आता है छः साल। तो यहाँ पर सबसे छोटे वाले बच्चे की उम्र क्या होगी, छः साल होगी, ओके। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है, P और Q की मौजूदा उम्र के दरमियान तनासुब पाँच निस्बत तीन है, ओके। अब क्या बोल रहा है, चार साल पहले P की उम्र और चार साल बाद Q की उम्र। अब देखिए मौजूदा तनासुब कितना है, पहले हम वो लिख लेते हैं, ओके।
अब देखिए क्या बोल रहा है, पी और क्यू की मौजूदा उम्र के दरमियान तनासुब, तो हम मौजूदा उम्र का तनासुब लिखेंगे यहाँ पर पाँच निस्बत तीन। ओके, ये पी है और ये क्यू है। ओके, अब क्या बोल रहा है देखिए, चार साल पहले पी की उम्र यानी यहाँ पे माइनस चार करेंगे और चार साल बाद क्यू की उम्र यानी यहाँ पे प्लस चार करेंगे। देखिए सिर्फ अगर चार साल पहले होता तो दोनों जगह चार साल माइनस होता और चार साल बाद होता सिर्फ तो दोनों जगह चार साल प्लस होता, लेकिन स्पेसिफाई किया गया है कि पी की चार साल पहले की और क्यू की चार साल बाद की, इसलिए पी के नीचे हमने माइनस चार लिखे और क्यू के नीचे हमने माइनस सॉरी प्लस चार लिखे। कितना तनासुब हो रहा था इनका, एक निस्बत एक, ये हमने लिखे एक निस्बत एक। अब हम कितने निस्बत बराबर कितने साल होता है ये मालूम करेंगे। देखिए पाँच एक पाँच और तीन एक तीन कितना आ जाएगा, ये पाँच माइनस तीन बराबर आ गया दो। ओके, अब उसके बाद देखिए यहाँ पर थोड़ा सा चेंज होता है, कैसे देखिए यहाँ पर अगर हम लेंगे चार एका चार, ये आ गया चार माइनस, हम बीच में माइनस लगाते, फिर चार एका चार, लेकिन देखिए ये वाला चार माइनस का चार यानी यहाँ पर डबल माइनस आ जाएगा, तो कितना हो जाएगा ये आठ हो जाएगा। हम माइनस करते हैं ना इनकी, लेकिन जब दोनों साइन इक्वल होते हैं या तो दोनों माइनस के या तो दोनों प्लस के होते हैं तब हम उनकी माइनस करते हैं। लेकिन यहाँ पर एक चार साल पहले की बात कर रहा है और एक चार साल बाद की बात कर रहा है, तो दोनों का डिफरेंस कितना आ जाएगा यहाँ पर आठ साल का आ जाएगा। तो यहाँ पर हम क्या लेंगे, आठ लेंगे। अब देखिए दो निस्बत बराबर आठ साल अगर है तो एक निस्बत बराबर कितने, चार साल। ओके, अब क्या बोल रहा है, चार साल बाद पी की उम्र और चार साल पहले क्यू की उम्र, एक निस्बत बराबर हमारा कितना आया, चार साल आया। तो हम पूरा सवाल देख लेते हैं अभी क्या है, एक मिनट। देखिए पूरा सवाल क्या है यहाँ पर, चार साल बाद पी की उम्र और चार साल पहले क्यू की उम्र के दरमियान तनासुब क्या होगा। ओके, हमको यहाँ पर ये मालूम करना है। तो हमने क्या मालूम करें, हमारा क्या क्या आया था, देखिए यहाँ पर हमारा आया एक तनासुब बराबर चार साल, कितना आया हमारा एक तनासुब बराबर चार साल आया। ओके, अब चार साल बाद जो है किसकी उम्र कह रहा है, पी की उम्र कह रहा है। तो सबसे पहले हम पी की मौजूदा उम्र निकालेंगे। तो पी की मौजूदा उम्र का तनासुब कितना है, देखिए यहाँ पर पी की मौजूदा उम्र का तनासुब है पाँच, यानी मौजूदा उम्र कितनी आ जाएंगी उसकी, पाँच ज़रब चार बीस आ जाएंगी। और चार साल बाद बोल रहा है तो बीस जमा चार बराबर पी की उम्र आ गई चार साल बाद चौबीस साल। ओके, और क्यू की उम्र कब बोल रहा है, क्यू की चार साल चार साल पहले क्यू की उम्र बोल रहा है। तो पहले क्यू की मौजूदा उम्र मालूम करेंगे तो क्यू की मौजूदा उम्र का तनासुब कितना है, तीन, और एक तनासुब यानी हमारा चार साल आया, तो हम इसको ज़रब देंगे तीन ज़रब चार, कितना आ रहा है ये तीन चौक बारह, लेकिन चार साल पहले की पूछा है हमसे। ओके, तो चार साल पहले कितना हो जाएगा, इसमें से हम चार माइनस करेंगे, कितना हो जाएगा ये आठ साल हो जाएगा। किसका आया ये, क्यू का, यानी पी का आ गया चौबीस साल और क्यू का आ गया आठ साल। ओके, तो इनका तनासुब पूछा है, कितना तनासुब आ रहा है, देखिए आठ एका आठ, आठ तिया चौबीस, यानी तीन निस्बत एक जो है इनका तनासुब यहाँ पर आ रहा है, जो कहाँ पर मौजूद है, देखिए ऑप्शन नंबर बी में मौजूद है। ओके, कितना है इनका तनासुब, तीन बी तीन निस्बत एक।
तो आज के लिए इतना ही। नेक्स्ट नेक्स्ट वीडियो में इंशाल्लाह हम और क्वेश्चंस को कवर करेंगे। वीडियो एंड करने से पहले एक बात कहूँगी कि जो लोग उर्दू मीडियम के लिए Tait Exam की प्रिपरेशन कर रहे हैं वो एक बार एफ एच टू क्लासेस पर विजिट करिए। एफ एच टू क्लासेस पर आपको प्रीवियस ईयर का जो क्वेश्चन पेपर है वो पूरे सोल्यूशन कराए जा रहे हैं, सेट वाइज भी और सब्जेक्ट वाइज भी, ओके, विथ एक्सप्लेनेशन और उसकी जो रीजनिंग वगैरह के क्वेश्चन है उसके शॉर्ट ट्रिक्स वगैरह भी आपको बताए जा रहे हैं। मैथमेटिकल रीजनिंग जो है उसके पूरे सोल्यूशन आपको वहाँ पर देखने को मिलेंगे। प्लस आपको जो मैथ्स के बेसिक्स हैं उसकी भी सीरीज़ मिलेंगी। एक साइंस की भी स्पेशल सीरीज़ वहाँ पर चल रही है, यानी फिफ्थ टू टेंथ तक का जितना भी सिलेबस है साइंस का वो क्वेश्चन आंसर के थ्रू आपको कवर करवाया जा रहा है। तो एक बार एफ एच टू क्लासेस पर ज़रूर विजिट करिए और अगर वीडियोज़ आपको पसंद आती हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए, ओके। और जो Tait Exam की प्रिपरेशन कर रहे हैं स्पेशली फॉर उर्दू मीडियम, उन तक लिंक ज़रूर शेयर कीजिए। तो देखिए आज इतना ही। आज की वीडियो में हमने बहुत सारे क्वेश्चंस के शॉर्ट ट्रिक्स देखे कि किस तरह से बहुत ही कम वक्त में बहुत लेंदी लेंदी क्वेश्चंस को हम आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। बस कुछ बातों का आपको ध्यान रखना है। आज मैंने जितनी भी बातें आपको सिखाई है, किस टाइप के क्वेश्चन हमने किए हैं, ज़्यादातर वो चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है। आप चाहे तो इसके नोट्स बनाकर रखिए ताकि आपको रिविजन के लिए आसानी हो। तो नेक्स्ट वीडियो में हम लोग कुछ और जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कुछ और डिफिकल्ट क्वेश्चन लेकर आएंगे और उनके बहुत ही आसान सोल्यूशन हम करेंगे, ओके। तो आज की वीडियो आपको कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए। अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो इसे दूसरों तक भी शेयर कीजिए। अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर करिए। नेक्स्ट वीडियो आने तक मुझे दुआ में याद रखिए। अल्लाह हाफिज़।